Welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे HATHWAY CABLE के बारे में। सो गाइस, HATHWAY CABLE में हमने कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स पहले से ही डिस्कस करके रखे थे, बट वहाँ पर हम सिर्फ अनुमान लगा रहे थे और, और हम बिल्कुल दो कंडीशंस के बारे में हमने हमेशा से ही बात की है। या तो गाइस ब्रेकआउट मिलने पर ऊपर जाएगा या रेजिस्टेंस लेके नीचे आएगा। तो हमेशा ही हम इन दोनों बातों को लेकर यहाँ पर सीरियस रहते थे और बिल्कुल हम उन्हीं के बारे में बात करते थे। तो गाइस यहाँ पर HATHWAY CABLE में एक गिरावट आ रही है और वो गिरावट के बारे में हम आज देखेंगे। और गाइस शेयर होल्डर्स के लिए बड़ी मुसीबत है क्योंकि हाथवे ने काफ़ी परेशान करके रखा है शेयर होल्डर्स को भी। और हालाँकि काफ़ी कुछ चीज़ें पॉजिटिव भी हैं इन सेक्टर्स की कंपनियों के लिए, क्योंकि बजट में भी एक बड़ा अनाउंसमेंट किया गया था। और गाइस यहाँ पर कुछ कंपनियों के लिए बुरी चीज़ें भी हैं। यहाँ पर अगर मार्केट में लिस्ट कंपनी है तो उसके लिए बुरा होगा अगर उसके टेक्निकल चार्ट सही नहीं है तो वही है गाइस। तो बड़ी गिरावट यहाँ पर आ सकती है और इसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल क्या हो सकता है वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो गाइस यहाँ पर काफ़ी कुछ बातें होंगी HATHWAY CABLES को लेकर। और वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो करते हैं स्टार्ट और चलते हैं हाथवे के ऊपर। So guys Hathway Cable and Datacom Limited, ज़्यादातर हम इसे HATHWAY CABLE के नाम से ही जानते हैं। जियो की शेयर होल्डिंग काफ़ी बड़ी है स्टॉक में, तो ये भी एक पॉजिटिव चीज़ है क्योंकि जियो हर जगह अब फैल रहा है। और देखा जाए गाइस तो यहाँ पर उन्नीस रुपये पचपन पैसे के प्राइस पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और चालीस पैसे तक की गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। 2.01% के हिसाब से स्टॉक में यहाँ पर गिरावट है। और गाइस हमने कभी भी आपको बाय करने के लिए तभी बोला है जब आपको प्रॉपर तरीके से ब्रेकआउट मिले, और ब्रेकआउट ना मिलने पर बिल्कुल हम बोल देते हैं कि एग्जिट हो जाना चाहिए। तो उन्हीं लेवल्स को लेकर अगर हम बात करें तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे डे वन चार्ट फ्रेम पर कि हाथवे में क्या हो रहा है। डे वन चार्ट फ्रेम पर हम बात करेंगे कि हाथवे में क्या हो रहा है। तो एक हमने सिंपल सा यहाँ पर एनालिसिस किया था, सिंपल सा हमने एक चार्ट बनाया था। उस बेसिस पे अगर देखा जाए तो हम काफ़ी टाइम से इसे हम देख रहे हैं और बिल्कुल हमें एक रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल हमारे पास पहले से ही था। और ऊपर का लेवल हम इसे रेजिस्टेंस कहते हैं और नीचे के लेवल को हम सपोर्ट कहते हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल्स हमारे पास पहले से ही है और उन्हीं के बेसिस पे हम यहाँ पर, अ, चीज़ों को डिस्क्राइब किया है हमने आपके सामने काफ़ी बार। और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, फिर स्टॉक के पास एक सपोर्ट है, फिर रेजिस्टेंस है, यहाँ पर आप देख सकते हो सपोर्ट है, फिर रेजिस्टेंस है, फिर सपोर्ट है, फिर रेजिस्टेंस है।
तो गाइस कुछ इसी तरीके से यहाँ पर पैटर्न्स क्रिएट हो रहे थे और हम वेट कर रहे थे ऊपर की ओर ब्रेकआउट का कि जब ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिले हम भी यहाँ पर बाय करें, यहाँ पर एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से हम भी आगे जाएँ, बाय करें स्टॉक को। बट ऐसा नहीं हुआ, इसने ब्रेक डाउन दे दिया, नीचे की ओर इसने ब्रेक डाउन दे दिया है और नीचे की ओर आ सकता है। बारह रुपये तक तो यहाँ पर सपोर्ट लेवल दिख रहा है गाइस। क्या है सही में बारह रुपये पे ये लेवल पे ही सपोर्ट लेगा, तो वो भी हम देखेंगे। तो लेवल तो वही दिखाई दे रहे हैं, बट यहाँ पर जो ये ब्रेक डाउन हुआ है काफ़ी बड़ा है और काफ़ी टाइम पहले यहाँ पर जब ब्रेक डाउन हुआ था तभी मैंने बोल दिया था कि गाइस जैसे ही ब्रेक डाउन हो जाता है आपको एग्जिट करके निकल जाना है, क्योंकि इसके बाद एक बड़ा फॉल यानी बिग फॉल हमें देखने को यहाँ पर मिल सकता है। तो वही हमें देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पर अगर देखा जाए तो वन वीक चार्ट फ्रेम पर कुछ चीज़ें क्लियर आपको कर दूँ। यहाँ पर भी हमें वही पैटर्न बन रहा था, बट यहाँ पर हम शॉर्ट टर्म बेसिस पे बात कर रहे थे, अभी हम बात करेंगे लॉन्ग टर्म बेसिस पे। तो यहाँ पर भी हमारे पास सपोर्ट रेजिस्टेंस के गेम यहाँ पर चल रहे थे, आप देख सकते हो काफ़ी बार इसने रेजिस्टेंस सपोर्ट बताया है, अपसाइड डाउन मोमेंटम आया है कई बार। और यहाँ पर देख सकते हो गाइस एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे की ओर आ रहा है, आप देख सकते हो। और बिल्कुल यहाँ पर एक बड़ा फॉल यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है। तो गिरावट तो पॉसिबल है ही और गिरावट तो आ ही रही है, देखना होगा कहाँ तक ही गिरावट जाती है। और देख सकते हो यहाँ पर वन मंथ टाइम फ्रेम पर हम भी बात करेंगे, वन मंथ टाइम फ्रेम पर अब देख लेते हैं क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हमारा सिंपल सा एनालिसिस था, सिंपल सी हमारी स्ट्रैटेजी थी कि यहाँ से स्टॉक ने एक बिग सपोर्ट लिया है, यहाँ पर एक बड़ा रेजिस्टेंस लिया है 72 के आसपास का, फिर यहाँ पर स्टॉक आप देख सकते हो इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर सपोर्ट लिया और बड़ा हाई लगाया, फिर हाई लगा के सीधा आ रहा है नीचे की ओर। तो पॉसिबल है कि यहाँ पर बारह रुपये के आसपास या दस रुपये के आसपास यहाँ पर एक सपोर्ट लेगा, फिर ऊपर की ओर जा सकता है। तो यहाँ पर और नीचे की ओर आता हुआ दिखाई दे देगा गाइस। तो यहाँ पर देखना होगा कि क्या होता है। और हमने पहले से भी यहाँ पर लेवल्स यहाँ पर डिसाइड करके रखे थे कि ब्रेकआउट मिलने पर हम ऊपर की ओर जाएंगे। और सेवेंटी टू का हमने टारगेट भी रखा था, जो इसका यहाँ पर यहाँ से नीचे आया था वही हमने टारगेट भी रखा था। तो गाइस यहाँ पर तो गिरावट आ रही है और देखो तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर भी एक रुपये पैंसठ पैसे तक स्टॉक में यहाँ पर गिरावट है एक रुपये पैंसठ पैसे तक की, और seven point seventy eight percent के हिसाब से स्टॉक गिरा है। और एक महीने में भी अगर आप देखोगे तो दो रुपये पचानवे पैसे तक की गिरावट है थर्टीन पॉइंट एलेवन परसेंट के हिसाब से। और छः महीने में अगर देखो चार रुपये तक की स्टॉक में गिरावट है सोलह पॉइंट निन्यानवे परसेंट के हिसाब से। So guys market cap stock का क्या है, मार्केट कैप के हिसाब से स्टॉक में क्या नज़र आ रहा है, तो मार्केट कैप अगर आप देखो three point forty six thousand crore के आसपास का मार्केट कैप है। और मार्केट कैप के हिसाब से एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आने वाला शेयर है। उन्नीस पॉइंट उनासी का पी रेशियो है। और गाइस अगर बात करें इसके ओपन कहाँ हुआ था स्टॉक, तो ओपन हुआ था उन्नीस रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे।
हाई कितना लगाया है आज के दिन, तो बीसी पैसे की बढ़त देखने को मिली थी और बीस रुपये के आसपास का हाई है। और लो की अगर बात कर लूँ तो यहाँ पर आप लो भी देख सकते हो, उन्नीस रुपये पचास पैसे के आसपास का लो है। सो गाइस आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके 52 वीक्स के हाई और 52 वीक्स के लो को। तो चौंतीस रुपये अस्सी पैसे का हाई है, लो है उन्नीस रुपये पचास पैसे का। और गाइस प्योर लेवल्स की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर बीस रुपये सत्ताईस पैसे का लेवल है, फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल, और यहाँ पर बिल्कुल बीस के अंदर ही है, इर्द गिर्द घूम रहे हैं। और प्राइस परफॉर्मेंस तो सीधा डाउन ट्रेंड में ही है। और देखा जाए तो यहाँ पर वन वीक का तो माइनस में है nine point ninety one percent, और बाकी भी अगर देखो तो माइनस में ही दिखेंगे। और प्राइस यहाँ पर ट्रेड वैल्यू देखी जाए 44 लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। एस्टरडे की बात करूँ 51 लाख का ट्रेड वैल्यू और 26 लाख के आसपास का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। वन वीक के एवरेज में 87 लाख का ट्रेड वैल्यू है, 41 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी, और वन मंथ के एवरेज में 88 लाख का ट्रेड वैल्यू और 35 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो रेवेन्यू की बात करें, रेवेन्यू अच्छे बढ़े हैं यहाँ पर। साथ ही अगर देखा जाए तो 2017, 18, 19 में माइनस में था इसका नेट प्रॉफिट, और वही अगर देखो तो अब प्रॉफिट में चले गया है, बिल्कुल प्लस में है। एक सौ अठहत्तर करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट आपको दिख जाएगा 2021 में। शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखा जाए 75% की होल्डिंग प्रमोटर्स की है, एफ आई की होल्डिंग 6.59%, डी आई की है four point thirty seventy seven percent, public holding है 13.63% और अदर्स की बात करूँ 0.01% की होल्डिंग दिख जाएंगी। तो गाइस ओवरऑल यहाँ पर HATHWAY CABLE में हमने काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर की है आपके साथ में। और गाइस वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.